शादी का सीजन है, शौपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे में आपको घबनानी की ज़रुद बिलकुल भी नहीं है बिग ब्लिस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा समाल बिग ब्लिस खुश्यों की अपनी दुकार बढ़ती महगाई से परिशान जनता के लिए रहत भरी खबर सामने आई है विदेश्य बजारों में तेजी की वज़े से तेल तिलहन बजार में मुंगफली और सोयबीन तेल बिनौला सीपी ओ पामोलन तेल की किमतों में सुधार देखने को मिल रहा है दूसरी तरफ बजार में सरसो की नई फसल की आवग बढ़ने से सरसो तेल तिलहन के भाव में भी गिरावट देखने को मिली है यानि अब आम लोगों को रसोई बज़ट में कुछ रहात जरूर मिलेगी बजार के लोगों के अनुसार शिकागो एक्सचेंज तेल तिलहन मजबूती पर चल रहा है विदेशी बजारों में तेजी के बावजूद मंडियों में सरसो के नए फसल की आवग बढ़ने से सरसो तेल तिलहन के भाव में नर्मी देखने को मिल रही है इससे पहले लगतार तेल तिलहन में बढ़ोतरी देखने को मिल रही थी इसके अलावा बजार में पहले हलके तेलों में सोया बीन और बिनौला तेल से सरसो तेल का भाफ 25-30 रुपए किलो अधिक रहा करता था उसके बाद अब सस्ते होने की संभावनाएं भी हैं नए सफसल की वज़े से आवग बढ़ने के बाद इसमें 15-20 दिन में इन हलके तेलों के मुकाबले 5-7 रुपए किलो सस्ता हो जाने का अनुमान है इसके साथ ही बढ़ती महंगाई से राहत के लिए और खाद तेलों के आयात को कम करने के साथ तेल तिलहन के छेतर में भी आद्म निर्भरता हासिल करने के लिए देश को तिलहन उत्पादन बढ़ाने बाद जोर देना चाहिए इसके अलावा तेलों का राजा मुंफली का तेल हलके तेलों में सोया बीन और बीनौला तेल सस्ता हो गया है आई कोरोना के इस दौर में आपको नहीं जानवार बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा समान आपके घर दस मिनट के अंदर तोरंट डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप खुशियों की अपनी दुकाब झांचाएगा से आपके वीजया है ओंदर के वीझाओ थाईल